Hello बच्चों, let's read this question. The question says which of the following hormone increases increases and induces fetal ejection reflex at the time of delivery. तो delivery कब होगी? जब पूरे नाइन मंथ्स की प्रेगनेंसी जो है वो कंप्लीट हो गई है, ठीक है। तो बेसिकली जब पार्चुरेशन यानी चाइल्ड बर्थ जब ओरिजिनेट हो रहा होता है तो पूरी तरीके से जो डेवलप फीटस होता है यानी फुली डेवलप्ड फीटस और प्लेसेंटा जो है वो माइल्ड यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस करते हैं, ठीक है। इसको हम स्टेप से लिखते हैं तो हमें क्लियरली समझ में आएगा। फुली डेवलप्ड फीटस प्लस प्लेसेंटा क्या करते हैं? Mild uterine contractions, mild uterine contractions करते हैं। अब देखो माइल्ड यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, जो फीटस है वो पूरी तरीके से डेवलप्ड है, तो यूट्रस के अंदर क्या होते हैं? स्ट्रेच रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। सो स्ट्रेच रिसेप्टर्स ऑफ यूटेरस क्या करेंगे? ये सिग्नल करते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड को, पिट्यूटरी ग्लैंड ऑफ मदर, ठीक है, and pituitary gland will release oxytocin. Oxytocin अगर हम बात करें posterior pituitary gland oxytocin release करता है। Oxytocin will act on smooth muscles of uterus, smooth muscles of uterus, और वहाँ से क्या हो जाएगा? वहाँ से हो जाएगा जैसे कॉन्ट्रैक्शन जो है वो और स्ट्रांग हो जाएँगे, विगरस कॉन्ट्रैक्शन होने लगेंगे एंड अल्टीमेटली जो फुली डेवलप्ड फीटस है वो मदर की बॉडी से बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो कौन सा हार्मोन जो है इसमें रोल प्ले करता है, कौन सा हार्मोन फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स को इंक्रीज करेगा और इंड्यूस करेगा? अब देखो ऑक्सीटोसिन स्मूथ मसल को कॉन्ट्रैक्ट करता है, जितना ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन उतने ज़्यादा स्ट्रेच रिसेप्टर वापस से पिट्यूटरी को सिग्नल देंगे, वापस उतना ज़्यादा ऑक्सीटोसिन। तो ये ये जो साइकिल है ये चलता रहता है जब तक कि जो फुली डेवलप्ड फीटस है वो मदर की बॉडी से बाहर नहीं आ जाता, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या चला जाएगा? ऑक्सीटोसिन। प्रोलैक्टिन जो है मेमरी ग्लैंड की ग्रोथ करवाता है और मिल्क का प्रोडक्शन करवाता है, ये इनकरेक्ट हो जाएगा। Vasopressin again it is an hormone which is released from posterior pituitary, but ये स्मूथ मसल्स पे एक्ट करके यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन नहीं करवाता, ये इनकरेक्ट हो जाएगा। मेलेटोनिन एक पीनियल ग्लैंड से रिलीज होने वाला हार्मोन है, ये हमारी स्लीप वेकअप साइकिल को मेंटेन करता है, यूट्रस के अंदर स्मूथ मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन नहीं करवाता है, तो डी ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो जाएगा। हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है that will be option B. इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको ट्वेल्थ की न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर थर्टी एट पे मिलेगी। आई होप कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है।